दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका fearless study mantra YouTube channel पे। vandaroga का जो सीट आवंटन है, मतलब आपका जो भर्ती है उसमें आवंटन की जो प्रक्रिया होनी है वो आपकी मंडल स्तर पर होने जा रही है। अब देखो, दो बातें होती हैं। एक तो मंडल स्तर पर रैंक के हिसाब से खुद ही मतलब आप जो विभाग है संबंधित वो कर दे, ठीक है, आपकी चॉइस ना पूछे। दूसरा एक तरीका होता है कि जब मंडल स्तर पर या जिला स्तर पर जो भी प्रक्रिया चले उसमें आपकी चॉइस इंपॉर्टेंट होती है। अगर चॉइस भरवाता है तो आपको फिर पछतावा नहीं रहेगा उसका कि हमसे चॉइस भी नहीं मांगी और डायरेक्ट डाल दिया। जैसे आपने लेखपाल भर्ती में देखा होगा, उसने मतलब चॉइस नहीं भरवाई और डायरेक्ट जिस मंडल में डालना तो उस मंडल में डाल दिया, तो फिर लोगों के साथ मतलब धोखा हो गया और इधर उधर मंडलों में फिक गए लोग। इसी प्रकार से अगर vandaroga की जो भर्ती है उसमें सीट आवंटन हो रहा है मंडल स्तर पर, अगर छात्रों से जो 701 छात्रों की मतलब भर्ती है 701 लोगों की, अगर उसमें सी अगर मंडल आवंटन के लिए अब चॉइस मांग ले कि भैया आप किस मंडल में जाना चाहते हो, तो ज़्यादातर तो कोई व्यक्ति होगा, 18 मंडल यूपी में है तो अपने अपने मंडल में जाएगा, ऐसा तो है नहीं किसी और मंडल में चला जाएगा। लेकिन बाद बाकी ये होगा कि जब मंडल आवंटन होगा तो ऐसा होता है कि वहाँ पर सीट अवेलेबल नहीं है। मान लो कि आपका मंडल कोई है तो उसमें अवेलेबल नहीं है तो नियर के मंडल में दे देगा। ऐसा नहीं कि यहाँ पर बैठे हो तुम सहारनपुर मंडल में और दे दिया जाए तुम्हारा गोरखपुर मंडल में, तो ये फिर न्याय संगत नहीं रहता है, आप ये जानते हो। तो इसीलिए अगर ऐसा हुआ मतलब चॉइस मांगी गई तो बहुत सही रहेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं। अगर चॉइस नहीं मांगी गई तो कहीं लेखपाल की तरह ना हो जाए कि इधर उधर मंडल में फेंक दिया जाए। रैंक के हिसाब से ज़्यादा ये करते हैं, चॉइस मांगनी चाहिए हर भर्ती में। अगर आप भरवा रहे हो तो चॉइस तो कम से कम मांगो ही, क्योंकि एक बार जब भर्ती का आपका हो जाता है, सब आपकी ज्वाइनिंग हो जाती है, आप ज्वाइन कर लेते हो, तो बड़ा समस्या होती है फिर वहाँ से ट्रांसफ़र होने में। और मालूम है आप ट्रांसफ़र की प्रक्रिया किस प्रकार की है, ट्रांसफ़र बहुत मुश्किल से हो पाते हैं, बहुत जुगाड़ लगानी पड़ती है। प्रोविज़न पीरियड में ट्रांसफ़र होता नहीं है। प्रोविज़न पीरियड जानते हो हर भर्ती का 2 साल का रखा गया है। तो आप बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो अच्छी तरीके से नहीं चल पाती हैं। तो कुछ भी हो, लेकिन अब मंडल स्तर पर मांगी जा रही है तो आपको इसके लिए चॉइस बढ़ाई जाए तो बेहतर रहेगा, और चॉइस नहीं भराई जाएगी तो आपको बस वही उसकी रैंक के हिसाब से जितने नंबर आए हैं उसके हिसाब से आपको सीट आवंटन की जाएगी। ठीक है दोस्तों, ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, अच्छी लगती है तो लाइक शेयर कर दिया करो। धन्यवाद।